तैयार। आज physics में मचाते हैं।
तो ये कौन है? तोता। तुम कहोगे सर तोता नहीं है ये, बेटा चश्मा पहनो, हमारी दुनिया में सही तोता बोलते हैं। तोता मतलब तुम लोग, तो ये दो तोते हैं, है ना। तो you are holding a cage containing a tota, containing a tota. Do you have to make less effort if the bird, नहीं भाई तोता। You are holding a cage containing a tota. Do you have to make less effort if the tota flies from its position in the cage and manages to stay in the middle without touching walls of the cage? Does it make a difference whether the cage is completely? मैं समझा देता हूँ तुम्हें, इंग्लिश तो वैसे ही समझ में नहीं आई होगी, मैं समझा देता हूँ Question, Question मैं समझा देता हूँ। पहले तो वर्मा सर से बोल के इसमें करेक्शन कराना है भाई, ये तो करेक्शन है या नहीं तुम लोग खुद बताओ। Is it a correction और नॉट? ये तो बहुत बड़ी, बहुत बड़ी मिस्टेक है, ये तो बहुत बड़ी मिस्टेक है, ये तो करेक्शन होगा कि सर bird नहीं तोता आएगा यहाँ पे, तो ये तो पहले करेक्शन कराएंगे अपन। हाँ ये सीरीज है जो तुम्हें रट्टू तोते से रैंकर तोता बनाएगी, स्ट्रेटजी वाली नहीं बनाएगी, ये बनाएगी ये। चलो you are holding a cage, चलो देखो बोल के रहे हैं, समझाते हैं भाई, देखो हिंदी में समझाते हैं तुम्हें, है ना। अरे यार बैटरी अपनी डाउन जा रही है, बैटरी, चलो अच्छी बात है ना, चलो ठीक है करते हैं ना। तो ये, ये Question बहुत इंटरेस्टिंग है। क्या Question है देखो, इसमें क्या बोल रहे हैं, मान लो तोता है ना, जैसे है ना, तुम लोगों मैंने तुम्हें तोता बना दिया ना, जो कि तुम हो, और तुम्हें एक केज के अंदर बंद कर दिया, जो कि मैं नहीं करूंगा तुम्हारे साथ ऐसा, पर ठीक है मान लो। तो एक केज के अंदर बंद है ना, तो दो के, दो तरह के केज मानो, एक केज मान लो कांच का केज है कंप्लीटली पैक्ड, एक, एक बॉक्स है केज मान लो कांच का है, उसमें से कोई भी हवा बाहर नहीं जा सकती मान लो ना। तो तुमने इस केज को ऐसे उठा के पकड़ा हुआ है ना, होल्ड कर रहे हो, और पक्षी बहुत बड़ा केज है, और पक्षी जो है तोता है जो है वो उसके अंदर उड़ रहा है, ठीक है। तोता क्या कर रहा है, तोता उसके अंदर उड़ रहा है, इस तरह से उड़ रहा है कि वो वॉल्स को टच नहीं कर रहा, वो उसकी दीवार वॉल फ्लोर उसको टच नहीं कर रहा ना, तोता उसके अंदर उड़ रहा है। तो Question ये है, तो मान लो जैसे मान लो तुमने इसको पकड़ रखा है ना, तुमने इसको हाथ से पकड़ा है, तो इसको पकड़ने के लिए तुम इस पर कुछ फोर्स लगा रहे हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लो केज का वेट, मान लो केज है मान लो तुम्हारा 10 किलोग्राम का, कुछ भी मान लो यार मुझे नहीं पता ना, और मान लो पक्षी कितने का होता है, पक्षी मान लो 1 किलोग्राम कितने का होता है, 1 किलोग्राम का होता होगा, तुम्हारा वेट 1 किलोग्राम ही है ना, हाँ, तो मान लो तोता 1 किलोग्राम का है <coughs> और ये केज टेन के जी का है, तो तुम इसे ऐसे पकड़े हुए हो और पक्षी उड़ रहा है। तो Question ये उठ रहा है भाई कि 10 किलोग्राम के उठाने के लिए तुम्हें 100 न्यूटन फोर्स लगाना पड़ेगा, और 10 प्लस 1 है ना, 11 किलोग्राम उठाने के लिए तुम्हें 110 न्यूटन फोर्स लगाना पड़ेगा। तो इनमें से कौन सा सही है? Question ये है कि अगर पक्षी उसके अंदर उड़ रहा है तो तुम्हें पक्षी का वेट है ना, जो तोता है उसका वेट उठाना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, ये पहला क्वेश्चन यही है, है ना। फ्लाइज है ना, makes less effort if the, do you have to make less effort if the bird flies from its position in the cage and manages to stay in the middle without touching the walls of the cage? यही क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, क्या तुम्हें कम वेट लगाना पड़ेगा? And the answer is no. तुम्हें अभी भी 110 न्यूटन ही लगाना पड़ेगा अगर तुम्हें इसे उठाना है तो। तुम्हें 100 न्यूटन नहीं, तुम्हें अभी भी, तुम कहोगे सर क्यों? तुम्हें अभी भी पक्षी का वजन तुम्हें खुद ही संभालना होगा। क्यों संभालना होगा? हाँ, तुमको ही संभालना होगा। क्यों? क्यों? क्योंकि समझो, समझो ना, अब इसके लिए बिल्कुल एनएलएम में जाना पड़ेगा, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन। देखो सोचो, पक्षी उड़ रहा है, पक्षी पे एमजी कितना लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स 10 न्यूटन लग रहा है, पर ये अगर वहां पे रुका हुआ है तो इस पे कोई चीज है जो इसको संभाल रहे हैं। पंख फड़फड़ा के क्या कर रहा है, एयर रेजिस्टेंस, जो भी है वो एयर का फोर्स आ रहा है ना, फोर्स ड्यू टू एयर, हवा के कारण जो फोर्स आ रहा है वो इसको संभाल रहा है। मतलब क्या कर रहा है तोता, क्या कर रहा है पक्षी, जो भी तोता पक्षी है वो हवा पे 10 न्यूटन का फोर्स नीचे लगा रहा है, तो हवा उस पे 10 न्यूटन का फोर्स ऊपर लगा रही है, न्यूटन का थर्ड लॉ। तो अगर एयर तोते पे 10 न्यूटन का फोर्स ऊपर लगा रही है, मतलब तोता एयर पे 10 न्यूटन का फोर्स नीचे लगा रहा है, और एयर किसके, एयर बंद है, इस, इस केज के अंदर एयर बंद है, एयर बाहर नहीं जा सकती, तो एयर वो 10 न्यूटन का फोर्स लगा देगी। एयर क्या करेगी, 100 न्यूटन तो एमजी आ गया इसका, 100 न्यूटन तो इसका ग्रेविटेशनल फोर्स आ गया केज का, और 10 न्यूटन का फोर्स एयर लगा देगी केज पे। तो तुमको 110 न्यूटन क्यों उठाना पड़ रहा है? तो डायरेक्टली तुम पक्षी को ट-, नहीं उठा रहे, तुम कहोगे सर पक्षी तो टच भी नहीं कर रहा केज को, फिर क्यों उठाना पड़ रहा है? भाई एयर को तो कर रहा है ना, इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली उसका वेट तुम पे ही आएगा, इनडायरेक्टली उसका वेट तुम पे ही आएगा, समझ रहे हो? तो पक्षी को हवा उठा रही है पर हवा को तुम उठा रहे हो, हवा बहुत स्पीड से नीचे आ रही है। अरे भाई जब पंखा तेज चलता है तो उसकी हवा जब तुम पे पड़ती है, जब पंखा तेज चलता है उसकी हवा तुम पे पड़ती है, तो क्या तुम पे फोर्स नहीं लगता, फील नहीं करते फोर्स? हम्म, अभी आजकल तूफान भी आ रहा है, ज्यादा तेज तूफान आ जाए तुम उड़ भी जाओगे, तो बिल्कुल फोर्स पड़ेगा, बिल्कुल आएगा। अब अगला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, does it make a difference whether the cage is completely closed? अच्छा अच्छा, तो पहले वाले का पार्ट का अगला फॉलो अप है ना, whether the cage is completely closed और it has the, it has rods to let air pass. तो देखो अगर कंप्लीटली क्लोज्ड है तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, do you have to make less effort? No, same effort करने पड़ेंगे अपन को, नो लेस एफर्ट, हमको सेम वजन लगाना पड़ेगा अगर केज पैक्ड है। दूसरा क्वेश्चन है, यहां पे रॉड्स है, मतलब पिंजरा है, जो असलियत में जो पक्षी का पिंजरा होता है, तो उसके अंदर अगर पक्षी उड़ रहा है तो क्या हो रहा है, जो वो हवा कर रहा है ना, इसका वेट हवा संभाल रही है पर वो हवा बाहर जाती जा रही है, है ना, और ये रॉड्स नेग्लिजिबल मान लो, पूरी हवा बाहर जा रही है। तो इस केस में, इस केस में अगर इसका वेट 100 न्यूटन है, मतलब 100 न्यूटन, इसका 10 न्यूटन है पक्षी का, तो जब तुम इसको उठा रहे हो तुमको सिर्फ 100 न्यूटन लगाना पड़ेगा इस केस में, तुमको 110 न्यूटन नहीं लगाना पड़ेगा। तो इस केस में you will have to make less efforts, it has rods to let air pass, है ना, इट हैज रॉड्स। तो रॉड वाले केस में answer is yes, less effort, yes less effort लगाने पड़ेंगे तुमको। तुमको अगर ये कंप्लीटली पैक्ड है तो तुम्हें 110 न्यूटन फोर्स लगाना पड़ रहा था, इस बार तुमको सिर्फ 100 न्यूटन लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पक्षी का वेट किसने संभालना, हवा ने। पक्षी का वेट किसने संभालना, एयर के फोर्स ने। तो तुम कहोगे सर पक्षी हवा पे 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, हाँ सही बात है, पर हवा बाहर निकल जा रही है तो पिंजरे को हवा को रोकना नहीं पड़ रहा, इस बार हवा बाहर जा सकती है। तो एक तरह से वो पिंजरे के बाहर जब उड़ रहा है ना वैसी कैसे ही है, क्योंकि हवा पिंजरे से नहीं टकरा रही, असलियत में थोड़ी बहुत टकराएगी तो एक सौ, सौ न्यूटन की जगह तुम्हें हो सकता है 101 न्यूटन या 102 न्यूटन लगाना पड़े, है ना। पर I think you got the concept, है ना। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ना, स्पेशली ये वाला केस, है ना, ये वाला केस शायद तुम लोग सोच पाए होगे ना। दिस इज इक्विवेलेंट टू, है ना, तोता फ्लाइंग आउटसाइड द केज। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। ऑल्सो भाई a big thanks to Neeraj sir, है ना, नीरज सर ने ये बनाया है भाई, खुद से बनाया, ये क्रिएट करा है, है ना। हाँ मतलब पक्षी पक्षी उठा के लगाना, बॉक्स वॉक्स बनाना, सब अरेंज कराया उन्होंने।